नमस्कार, the legal Indian के इस एपिसोड में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज हम आपके एक प्रश्न का जवाब देंगे और आपका प्रश्न कई लोग हमसे लगातार पूछ रहे हैं कि सर, हमने दिल्ली यूनिवर्सिटी में एंट्रेंस एग्जामिनेशन दिया और क्वालिफाई कर लिया, एडमिशन भी ले लिया, लेकिन इसके बावजूद भी अभी तक कोई भी क्लास कब स्टार्ट होगा, कब एग्जामिनेशन होगा, किस तरीके से क्लासेस होगी, इसके बारे में कोई भी सूचना नहीं दी गई है। तो प्लीज आप मुझे कंफर्म करें, कुछ बताएं इसके बारे में। देखिए, मैं कई दिन से ऐसा बता रहा हूं कि ये कब स्टार्ट होगा, कैसे क्लासेस चलेगी, ऑफलाइन होगी, ऑनलाइन होगी, केस मटेरियल कैसे प्रोवाइड होगा, ये सारी चीजें जो है जब तक आधिकारिक रूप से नोटिफिकेशन नहीं आ जाता तब तक कोई भी कुछ भी बोले आप उस पर बिलीव नहीं करें। मैंने अपने इंटरनल सोर्सेस से मैंने पता करने का प्रयास करा है और जहां तक मुझे जानकारी मिली है कि इसमें अभी क्लास स्टार्ट होने में थोड़ा विलंब जरूर लगेगा, क्योंकि ये फैकल्टी काफ़ी बड़ी है और एडमिनिस्ट्रेटिव तौर पे बहुत ज़्यादा मैनेजमेंट की ज़रूरत होती है। तो यहाँ पे एक तो ये चीज़ है, दूसरा कोरोना के कारण जो है अभी चीज़ें ठीक तरीके से नहीं चल रही हैं, तो ये भी एक रीज़न है। तो अभी क्वेश्चन ये आता है कि अभी इस बीच में स्टूडेंट क्या करे। मैं कई बार बोलता हूं, अब इस चैनल पे मैंने पहले भी वीडियो बनाया है कि आप अपना पढ़ाई स्टार्ट कर दें, आप डिले मत करें, आप इनके भरोसे मत बैठें। यदि आप इनके भरोसे बैठेंगे, कब ये कोर्स स्टार्ट करेंगे और कब ये कोर्स खत्म हो जाएगा आपको पता भी नहीं चलेगा और एग्जामिनेशन देना पड़ेगा, और इतने कम समय में आप पूरे सिलेबस का 50% भी कवर नहीं कर पाएंगे। ये मैं कई दिनों से बोल रहा हूं, आप मेरा पहला वीडियो भी जाकर के देख लीजिए। अभी भी समय है, इनके भरोसे मत बैठिए। ये जब क्लास शुरू करना होगा करेंगे, आपके बोलने से ये नहीं करेंगे। तो इनका एडमिनिस्ट्रेशन का काम है, इनको अपने तरीके से करने दीजिए। और मैं क्या बोलूं, कोई और यूट्यूबर क्या बोले या कोई और व्यक्ति क्या बोले, उस पर भरोसा नहीं करना है। जब तक कि आपको बिल्कुल लीगल नोटिफिकेशन नहीं आ जाए यूनिवर्सिटी के तरफ से, तब तक जो है आपको किसी के बात पे उस तरीके से भरोसा नहीं कीजिए। मैं फिर से दोबारा कह रहा हूं कि आप यूनिवर्सिटी के नोटिफिकेशन का इंतजार करें। इन द मीन टाइम आपको बैठना नहीं है, आप पढ़ाई कीजिए। मैंने बताया था कि कैसे पढ़ना है, मैंने अपने वेबसाइट पे यह भी लिखा है कि किन कौन कौन सा बुक लेना है, किस तरीके से अप्रोच करना है। आप में से बहुत सारे लोगों के कहने पे मैंने फैमिली लॉ फर्स्ट ईयर का जो सिलेबस है आपका, उस पे एक शॉर्ट कोर्स भी लॉन्च किया, जिसमें हमने फैमिली लॉ जो भी आपका सिलेबस है उसमें सारा कुछ कवर किया, Hindu law, Hindu marriage act और Muslim law, Muslim marriage act और डिवोर्स और बाकी सारी चीजें, सारी चीज मैंने उसमें कवर की है। आप यदि चाहते हैं तो आप उस कोर्स को भी ज्वाइन कर सकते हैं। ये कोर्स बहुत ही सस्ता, फाइव नाइनटी नाइन रुपीज में पूरा का पूरा सिलेबस आपके पास है और एक आइडिया मिलता है कि आपको आगे किस तरीके से अप्रोच करना है। कम से कम एक पेपर तो आपका क्लियर हो जाएगा। और इसके साथ साथ हम उसमें यह भी बताते हैं कि आपको कैसे पढ़ना है, किस तरीके से केस मटेरियल पढ़ना है, किस तरीके से आपको एग्जामिनेशन में अटेम्प्ट करना है, क्या-क्या चीजें इंपॉर्टेंट होनी चाहिए, क्या नहीं पढ़ना है, इन तमाम चीजों के बारे में गाइड करता रहता हूं। चाहे आप कोर्स ज्वाइन करें या नहीं करें, आप पढ़ाई स्टार्ट जरूर कर दें, क्योंकि पांच पेपर है और पांच पेपर को इतने कम समय में करना यह बहुत मुश्किल बात होगा। और एक अंतिम बार मैं यह भी बताना चाहूंगा कि आप यूनिवर्सिटी का इंतजार नहीं करें, आप पढ़ाई स्टार्ट कर लें और जब भी इंफॉर्मेशन आएगा मैं इसी चैनल पे आपको इन्फॉर्म कर दूंगा। चलिए फिर से मिलते हैं किसी और टॉपिक में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।